आपका स्वागत है आज हम जाली पैटर्न पे ये खुबसूरत सा डिजाइन बनाएंगे जिसे आप कारडिगन में जैकेट में कोटी में चाहें किसी भी मंचाहे प्रोजेक्ट में बना सकते हैं इसे बनाने के लिए तीन के मल्टिपल फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्ट चलिए हम डिजाइन बनाते हैं आपसे गुजारिश है कि यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लें यहां पे आपको प्रद्दिन एक निया डिजाइन देखने को मिलेगा और यदि आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो इसके और फिर यहां हमको एक जारी जालना है तो उन अपनी और करेंगे और अगला फंदा स्लिप कर जाएंगे नेक्स्ट दो फंदो को सीधा बनेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा इन दोनों फंदो के ऊपर ऐसे चढ़ा देंगे इन ही तीनों फंदो को हमें पूरी लाइन में दोराना है उन उसे चढ़ा के लाना है अगला फंदा स्लिप करना है दो फंदा सीधा बनना है और स्लिप किया हुआ फंदा इन दोनों फंदो के ऊपर ऐसे चढ़ा देना उन लपेट के दूसरी तरफ लाएंगे अगला फंदा को स्लिप करेंगे फिर दो फंदा सीधा बनेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा इन दोनों फंदों के उपर ऐसे चरहा देंगे उन लपेट के लाएंगे अगला फंदा स्लिप करेंगे नेक्स्ट दो फंदा सीधा बुनेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा सलाई में दोनों फंदों के उपर से चला के दूसरी तरफ कर देंगे अब यहां पे वापस तीन फंदे हो गए एक जाली वाला और दो फंदा जो सीधा बुना गया था उन सलाई में लपेट के लाएंगे अगला फंदा स्लिप करेंगे दो फंदा सीधा बुनेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा इन दोनों फंदों को इस स्लिप किया हुए फंदे के अंदर से निकाल लेंगे और इस स्लिप कियोए फंदे के अंदर से दोनों फंदों को निकाल लेंगे ऐसे ही हमको पूरी लाइन में करना है दो फंदो को सीधा बुनना है और लास्ट फंदा सीधा और लास्ट फंदा सीधा और रॉंग साइड पहला फंदा स्लिप कर लेंगे उन लपेट के सलाई में लपेट के अपनी ओर लाएंगे अगला फंदा स्लिप करेंगे दो फंदे को उल्टा बुनेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा इन दोनों फंदो के उपर चला देंगे उन सलाई में लपेट के लाएंगे एक फंदे को स्लिप करेंगे दो फंदे को उल्टा बुनेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा इन दोनों फंदों के उपर चला देंगे उन सलाई में लपेट के लाएंगे एक फंदा स्लिप करेंगे दो फंदा उल्टा बुनेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा के अंदर से इन दोनों फंदों को निकाल लेंगे उन सलाई में लपेट के लाएंगे एक फंदे को स्लिप करेंगे दो फंदों को उल्टा बुनेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा सलाई के अंदर से इन दोनों फंदों को निकालेंगे यही प्रक्रिया हमें पूरी लाइन में दूराने है झाल झाल और लास्ट फंदा उल्टा इन ही दोनों लाइनों को हमें रिपीट करना है फिर से देखिए पहला फंदा स्लिप करेंगे उन सलाए में ऐसे लपेट के लाएंगे एक फंदा स्लिप करेंगे और दो फंदा सीधा बनेंगे ये पहला फंदा और अगला फंदा ये जाली वाला दोनों फंदा सीधा बुनेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा इन दोनों फंदों के उपर ऐसे चला देंगे उन सलाई में लपेट के लाएंगे एक फंदा स्लिप करेंगे और दो फंदा सीधा बुनेंगे ये पहला फंदा और अगला फंदा जाली वाला दोनों फंदा सीधा बुनेंगे और स्लिप कियो फंदे के अंदर से इन दोनों फंदो को निकालेंगे पहला फंदा एज टिच है और इन ही तीनों फंदो को पूरी लाइन में दोराना है लास्ट फंदा उल्टा और सेम यही प्रोसेस हमें रॉंक सैट से भी दोराना है उन सलाई में लपेट के लाएंगे एक फंदा स्लिप करेंगे और दो फंदो को बैक साइड में हमें उल्टा बुना है आगे हम सीधा बुन रहे हैं और बैक साइड से हम उल्टा बुनेंगे उन स्लाइमे लपेड के लाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे को उल्टा बुनेंगे, सामने से हमने दो फंदो को सीधा बुना था और रॉंग साइड से उल्टा बुनेंगे, प्रोसेस सेम रहेगा, इन्ही तीन फंदो को हमें पूरी स्लाइमे दो राना है तो फ्रेंट्स डिजाइन बन के त्यार है डिजाइन आपके सामने है दो लाइन का ये रिपीटेट डिजाइन है और इनी दोनों लाइनों को दुरहने से डिजाइन बन के त्यार हो जागा सामने से ये ऐसा दिखाए दे रहा है और पीछे से ऐसा तो फ्रांट्स डिजाइन आपके सामने है यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने स्वेटर में बनाईए इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने रिष्टेदारों में शेयर कीजिए बेल आइकन प्रेस की कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद